दोस्तों banknifty का ये 15 मिनट का चार्ट है आपके सामने और जैसे हमने कल सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकाला था तो उसी हिसाब से देखिए यहाँ पे मार्केट गैप अप ओपन हुआ, गैप अप ओपन हुआ, रेजिस्टेंस के ऊपर ओपन हुआ। उसके बाद यहाँ पे सेलिंग दिखाई दी गई, लेकिन सेलिंग के बाद एक बड़ी बाइंग वाली कैंडल बनी। तो जितने भी सेलर आए उन सभी के स्टॉप लॉस हिट करवा दिए मार्केट ने, जैसे मैंने साइकोलॉजी लेवल पे बताता हूँ। और उसके बाद और एक चीज़ ऐसी है कि यहाँ पे हमें ऊपर कोई कैंडल नहीं थे कल, तो हमें ये पता था कि ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा, अगर ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा कैंडल्स थे तो इन सभी कैंडल्स नीचे की तरफ थे, तो इसलिए यहाँ से मार्केट में नीचे आना शुरू हुआ। इस ग्रीन कैंडल को जैसे ही उसने ब्रेक कर दिया और यहाँ पे रेड कैंडल बनाई दी, उसके बाद जो रेड कैंडल बनाई उसमें आप अगर एंट्री कर लेते तो यहाँ पर देखिए कितनी नीचे आता। उसके बाद उसने बायर आए, लेकिन बायर वीक थे और बाद में देखिए यहाँ से नीचे गया, तो दोबारा और एक बार आप यहाँ पे एंट्री कर ले तो यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता था पुट साइड पे, ठीक है। अब देखिए इस लेवल को मार्केट ने अभी तक ब्रेक नहीं किया है और अगर कल मार्केट समझ लीजिए कि यहीं पे ओपन होता है और इस लेवल को ब्रेक ना करते हुए इस तरीके से नीचे घूमता है तो आप सुबह के वक्त भी यहाँ पे पुट साइड पे एंट्री कर सकते हो, ठीक है। लेकिन सिर्फ कंफर्मेशन लीजिए, पहली कैंडल बनने के बाद 15 मिनट की दूसरी कैंडल बननी चाहिए। अब अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम में trading करते हो तो तब की बात मैं बता रहा हूँ, लेकिन अगर आप वन मिनट में करते हो तो इतनी देर तक रुकने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैंने आपको समझा दिया कि किस तरीके से आज मार्केट चला। अब मैं वन मिनट में लेके चलता हूँ आपको और वन मिनट में समझाता हूँ कि आज मैंने कहाँ पे ट्रेड लिया और किस तरीके से आज पोजीशन बनाया, ठीक है। देखिए वन मिनट का ये चार्ट है। यहाँ पे सुबह जो मैंने दो लाइन खींच के रखी हैं वो मार्केट ओपन होते ही तुरंत मैंने खींची थी। जैसे ही मार्केट ओपन हुआ, ओपन होते ही यहाँ पे नीचे आया और इस लेवल को इस लेवल से ऊपर की तरफ बढ़ा। तो जब इस लेवल से ऊपर बढ़ रहा था तभी मैंने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप तीन रेड कैंडल बनती हुई दिखी और उसके बाद एक बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल बनी। तो अगर आप हर रोज़ मार्केट को ऑब्जर्व करते हो, हर रोज़ थोड़ा लाइव मार्केट देखते हो चार्ट्स पे, तो आपको समझ में आता है कि एक्चुअली स्ट्रॉन्ग कौन है यहाँ पे, बायर स्ट्रॉन्ग है या फिर सेलर स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पे हमें देखिए, यहाँ पे वो ग्रीन कैंडल बनी और उसको वॉल्यूम यहाँ पे नीचे देखिए कितना ज़्यादा वॉल्यूम था, इन तीन रेड कैंडल से भी ज़्यादा वॉल्यूम था। तो मुझे समझ में आ गया कि चलो कुछ पॉइंट ऊपर चला जाएगा। और आज हमारे लिए trading का आखिरी दिन था, मतलब कल और परसों मैं trading नहीं करता हूँ, सिर्फ फ्राइडे और मंडे और ट्यूसडे ही करता हूँ। तो आज मैंने सोचा कि अगर ये यहाँ पे बायर आ रहे हैं, सेलर से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो एक्चुअली मुझे यहाँ पे वेट करना चाहिए था, मतलब कब तक, क्योंकि अगर इस लेवल को ब्रेक करने के बाद ऊपर चला जाता है और ऐसे नीचे आके इसको ब्रेक नहीं करता है तो मुझे यहाँ पे एंट्री लेनी चाहिए थी, ठीक है। लेकिन आप देखिए एक्सपीरियंस के बाद आपको इतनी देर तक राह देखने की ज़रूरत नहीं होती है। तो मैंने इसी कैंडल में, इसके दूसरी कैंडल में एंट्री कर ली, जब कंफर्मेशन लिया और दूसरा कैंडल भी अच्छा खासा ग्रीन बन रहा है ये मैंने देखा, तो मैंने उसमें तुरंत एंट्री कर ली और यहाँ तक आते आते मेरा टारगेट अचीव हो गया 25 पॉइंट्स का, ठीक है। लेकिन उसके बाद देखिए मार्केट में क्या हुआ कि मार्केट अपने हर रोज़ की तरह नीचे की तरफ आया, इस लेवल पे कंसोलिडेट किया। अगर इसके ऊपर चला जाता तो आपको डिमांड कंटिन्यू होती हुई दिखाई देती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसलिए तो मैं कहता हूँ ना कि ये लेवल इस तरीके से अगर ऊपर जा रही है तभी हमें बाय करना है, ठीक है। अगर नहीं जा रही है तो हमें बाय नहीं करना है। यानी कि इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे जो बायर्स है वो वीक हो गए हैं और सेलर स्ट्रांग हो रहे हैं। और रेजिस्टेंस लेवल पे हम हमेशा कहते हैं कि आपको पुट साइड की तरफ ही एंट्री लेनी चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से नीचे आप नीचे आता है तो इसके नीचे अगर नहीं जाता है तो भी कोई आ, मतलब सेलिंग की सिचुएशन नहीं थी, लेकिन इससे भी नीचे आया, यहाँ पर कंसोलिडेट करा और उसके बाद देखिए यहाँ पे उसके बाद इस तरीके से नीचे आता रहा। अब हमारे लिए ये लेवल इंपॉर्टेंट हो गए थे, इस लेवल को ब्रेक नहीं करना चाहिए था, तो यहाँ तक गया और जैसे ही घूमा तो आपको यहाँ पे एंट्री ले सकते थे, क्योंकि आपको यहाँ पे अब तक तो पता ही चल चुका होगा ये रेड कैंडल्स देख के कि यहाँ पे मार्केट में क्या हुआ है कि सेलर्स मतलब सप्लाई बढ़ गया है। और वैसे भी देखिए ये दोनों मूविंग एवरेज है, 200 वाला मूविंग एवरेज और 52 वाला मूविंग एवरेज, जिसके नीचे आया है तो आपको 101% पुट साइड पे ही जाना चाहिए था। तो यहाँ पर देखिए पुट साइड पे फिर एक बार बायर आए, फिर सेलिंग हुई, फिर बायर आए, फिर सेलिंग हुई, मतलब बायर वीक ही बनते जा रहे। बाद में बायर आए लेकिन वो आते हैं फिर सेलर आते हैं, फिर बायर आते हैं फिर सेलर, थोड़े बड़े। अब इस लेवल के ऊपर अगर चले जाते, ठीक है, इस लेवल के ऊपर चले जाते, इसलिए मैं कहता हूँ कि अब इस लेवल के ऊपर ये ग्रीन कैंडल बनी है, उसके बाद ये रेड कैंडल बनी है। देखिए आप थोड़ा सा बड़ा करता हूँ तो आपको समझ में आएगा, इसमें ये रेड वाली कैंडल बनी है, ठीक है। उसके बाद ग्रीन बनी, उसके बाद कंफर्मेशन के लिए रुके तो यहाँ पे बहुत छोटी ग्रीन बनी। इस तरीके से यहाँ पे कंसोलिडेट किया और इस लेवल के ऊपर नहीं जा सका तो यहाँ से नीचे आया। फिर अब कंफर्मेशन क्या था कि यहाँ पे बायर आने चाहिए थे, बायर आ गए। अब इस लेवल के नीचे नहीं जाने चाहिए थे, लेकिन फिर इसके नीचे गए तो आपको यहाँ पे और एक बार चांस मिलता है और फिर आप यहाँ पे पुट ले ले देख सकते हो, तो ले लिया आपने पुट यहाँ पे। तो आज बाइंग के लिए मार्केट नहीं था, ठीक है, सिर्फ सप्लाई ही सप्लाई शुरू था। अब यहाँ पे देखिए ये, ये इसके नीचे नहीं जाना चाहिए था, ठीक है, तो इसके नीचे नहीं गया। तो यहाँ पे हमें पहले तो पता चला कि यहाँ पे बायर्स एक्टिव हुए। तो मैं जैसे कहता हूँ कि पहली बार कुछ नहीं करना है, दूसरी बार, ठीक है, अगर दूसरी बार भी आप यहाँ पे ले लेते तो अच्छे खासे यहाँ पे पच्चीस पॉइंट बन जाते। बाद में और एक बार इसके ऊपर ही आया, इसके नीचे नहीं आया, तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल बन गया कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको वन मिनट में भी अच्छे खासे बहुत ज़्यादा पॉइंट्स मिल सकते हैं। लेकिन एक्चुअली ट्यूसडे को भी क्या होता है कि दोपहर के बाद जो डेल्टा है वो बहुत कम होता है और थीटा ज़्यादा होता है, तो इस सिचुएशन में हमें ट्रेड लेना रिस्की हो सकता है, ठीक है। तो आज वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा और आपको 15 मिनट में लेके चलता हूँ या फिर इस वन मिनट में ही समझा देता हूँ कि साइकोलॉजी लेवल पे क्या हो सकता है, ठीक है। तो आज मार्केट नीचे आया है, तो कल सुबह शायद ऐसा हो सकता है कि मार्केट ओपन हो, ऊपर की तरफ जाए और यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट करे। अगर उसे ऊपर जाना है तो थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर नीचे आके सभी को ट्रैप करेगा और बाद में इस लेवल को ब्रेक करते हुए ऊपर चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वो वाले पैटर्न बनते हैं दोस्तों। देखिए अगर आप ध्यान से देखोगे ना, जो मैं पैटर्न्स बोलता हूँ, अगर आप ध्यान से देखोगे तो दिन में एक दो पैटर्न उस तरीके से बन जाते हैं, आपको सिर्फ वहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत होती है, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ से नीचे आया, मैं यहाँ पे समझाता हूँ, यहाँ से नीचे आया, फिर ऊपर जाने की कोशिश किया लेकिन ऊपर नहीं गया, फिर नीचे आया, ठीक है। अब आपको यहाँ पे डरा है उसने कि यहाँ पे मैं अब सेलिंग की साइड पे जा रहा हूँ, बाय मत करना, और बाद में इस तरीके से ऊपर आया, इस लेवल के ऊपर गया, फिर एक बार नीचे आया लेकिन इस लेवल के नीचे नहीं आया, और फिर इस तरीके से ऊपर चला गया। तो मैं जो बोलता हूँ कि ऐसे नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर आपको डराएगा, फिर ऊपर ऐसे करते करते जाएगा, अभी मैंने आपको बोला था, बिल्कुल वही सिचुएशन यहाँ पे बनी है। तो पैटर्न ओपनिंग पे ही नहीं बल्कि पूरे दिन में भी बनते हैं, आपको सिर्फ उसे पहचानना होता है, ठीक है। अब इस तरीके से आया, अगर उसे नीचे जाना है तो पहले थोड़ा नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर ऐसे करके करके नीचे आएगा, समझे। सभी सेलर्स को ट्रैप करेगा। अगर सेलिंग होती है फिर ऊपर तक नहीं जा पाता, इस लेवल तक नीचे ही घूमता है, तो आपको यहाँ पे समझ जाना चाहिए कि यहाँ पे सेलिंग होने वाली है, ठीक है। अगर सेलिंग होती है, इसके ऊपर जाता है, इस लेवल के ऊपर जाता है और दोबारा इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है, तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे कंसोलिडेट भी हो जाए तो भी आपको समझ जाना है कि यहाँ पे थोड़ी देर बाद क्यों होना यहाँ पे बाइंग होने वाली है, ठीक है। तो जैसे ही आपको दिखे कोई भी इस तरह से एक अच्छी ज़बरदस्त कैंडल बनती हुई बाइंग वाली की, तुरंत उसमें एंट्री कर लो, टारगेट सेट कर लो, हंड्रेड परसेंट बाइंग होगी, ठीक है, हंड्रेड परसेंट बाइंग होगी। तो ये समझा दिया। अब अगर समझो बाइंग होती है, बाइंग होने के बाद मैंने एक सिचुएशन आपको समझा दी थी अभी। अब एक अगर ये इसके नीचे नहीं आता है, इस लेवल के नीचे नहीं आता है ओपनिंग लेवल के, तो ऊपर चला जाएगा। फिर यहाँ पे आपको समझ जाना है कि यहाँ पे डिमांड शुरू हो गई है, तो आप वहाँ पे बाय कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे आता है, स्टॉप लॉस हिट करता है, उसे ऊपर जाना है तो इस तरह से ऊपर जाएगा, नीचे आके आपको डराएगा, ठीक है, फिर ऊपर चलेगा, इस पुल बैक को जो पुल बैक है उसे ब्रेक करेगा, उसके नीचे नहीं आएगा। धीरे धीरे डिमांड बनाते बनाते आपको मार्केट चढ़ता हुआ दिखाई देगा।
अब इस तरीके से ऊपर जाता है और ओपनिंग लेवल को ब्रेक करता है, ठीक है, और फिर एक दोबारा ओपनिंग लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे बायर वीक हो चुके हैं और सेलर ज़्यादा पावरफुल हो चुके हैं। तो ये जैसे ही ये घूमेगा आपको तुरंत उसमें एंट्री कर लेनी है, ठीक है। तो ऐसे करते करते वो आपका टारगेट अचीव कर देगा। तो ये कुछ पैटर्न मैंने बताए, हर रोज़ मैं हर एक वीडियो में पैटर्न्स आपको बताते रहता हूँ, तो आप उन सभी पैटर्न पर ध्यान दीजिए, ठीक है, और उस तरीके से ट्रेड करने की कोशिश कीजिए। आप 15 मिनट में चलते हैं, वहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस निकाल के समझाता हूँ। तो यहाँ पे हम लगाते हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस, ठीक है। ये हो गया रेजिस्टेंस और ये सपोर्ट, जहाँ से ग्रीन कैंडल बनना शुरू हो गए, ठीक है। और पुल बैक हम यहाँ पे लगाएंगे, जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल हो उसके आसपास पुल बैक लगाइए। देखिए यहाँ पे कल के दिन भी मार्केट बहुत देर तक कंसोलिडेट किया था, तो ये पुल बैक हो गया, ठीक है। तो अगर कल मार्केट आपको, ठीक है, ओपन होता है और 43,000 के ऊपर चला जाएगा और ऊपर सस्टेन करेगा तो शायद बाइंग की रैली देखने को मिल सकती है, अगर वो अपने रेजिस्टेंस को सपोर्ट बनाता है तो। अगर मार्केट इस लेवल के नीचे जाता है 42,650 के और उसे अगर हमारे सपोर्ट को रेजिस्टेंस बना लेता है और अगर आपको कंफर्मेशन मिलता है तो आप पुट साइड पे जा सकते हो। तो देखिए आप डिसीजन अपने 1 मिनट पे कैंडल के चार्ट पे देखकर ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसके हिसाब से आप ट्रेड करने की कोशिश करिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपके स्टॉप लॉसेस हिट हो रहे हैं और अगर वो हिट नहीं होनी चाहिए, आपको पता नहीं चल रहा है कि क्यों मैं एंट्री करता हूँ और मार्केट रिवर्स होता है, क्योंकि आप किसी गलत जगह पे एंट्री करते हो, आप प्रॉपर जगह पे एंट्री नहीं करते हो, ठीक है। तो ये दिक्कत एक साइकोलॉजिकल दिक्कत है, उस पर मैंने एक अच्छा वीडियो बनाया है, वो मैं आउटर में रखूँगा, आप वो वीडियो बिल्कुल देखिए। बिल्कुल भी मैं आशा करता हूँ कि आप स्किप ना करते हुए वीडियो देखेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त और रिश्तेदार के साथ हमारे चैनल को शेयर कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, जल्दी एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आप सभी से मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much, bye bye दोस्तों।